ये कहना चाहिए, हर एक को कैसे खुश किया जाए, खुश करने के लिए ये इतनी लंबी जम्बो जेट कार्यकारिणी बनाई गई है। इसमें कोई जनाधार वाले व्यक्ति नहीं है जो कांग्रेस में जान फूंक सके।
कांग्रेस की कार्यकारिणी है, कांग्रेस की कार्यकारिणी जिस मन से, जिस विश्वास के साथ इतनी बड़ी कार्यकारिणी लेकर आए हैं सचिन पायलट जी, तो निश्चित रूप से उनका कोई बड़ा प्लान होगा और पूरे राजस्थान में बहुत लंबी चौड़ी कार्यकारिणी लेकर आए, सब लोगों को प्रतिनिधित्व देने की कोशिश की है। अब कांग्रेस को आगे हमारे लिए चुनौती, अब देखते हैं किस ढंग से काम करती है कांग्रेस, हम सब मिलके।
एक तरफ किरोड़ी लाल मीणा ने गुटबाजी का संकेत दिया, दूसरी तरफ प्रताप सिंह खाचरियावास जो नए प्रवक्ता बने हैं उनका कहना था चुनौती है। किस मायने में समझा जाए राजेंद्र राज जी, आपको लगता है इससे गुटबाजी बढ़ जाएगी अब कांग्रेस में, जो तस्वीर हमारे सामने है? क्योंकि किरोड़ी लाल मीणा ने जो संकेत किया वो लगातार चर्चा में हम बात उठाते रहे, जनाधार वाले नेता कितने हैं?
नहीं, गुटबाजी तो साफ दिखती है, क्योंकि इस पूरी कार्यकारिणी में इतने सारे लोगों को लेने के बाद भी सीपी जोशी की तरफ से शिकायत की जाती है केंद्रीय नेतृत्व को कि साहब इसमें कुछ लोगों को दरकिनार किया गया।
शुरू हो गई गुटबाजी, शुरू हो गई गुटबाजी की शुरुआत हो गई है
जी हाँ, नहीं, राजनीति में वैसे गुटबाजी होना, धड़ेबंदी होना ये स्वाभाविक प्रक्रिया है, होगी, लेकिन इसमें सबका समावेश कितना किया जा सके यही कोशिश है। राजनीति सबको साधने की कला है। अब इसमें सचिन पायलट कितना साध पाते हैं ये देखा जाएगा। अभी तो वो फेल के माने जा रहे हैं, क्योंकि उनको जो उत्साह वर्धन मिला वो पिछले विधानसभा के जो उपचुनाव हुए 4, उसमें जो 3 में वो जीत गई, कांग्रेस जीत गई, तो उनको लग रहा है शायद कि मेरी बहुत बड़ी उपलब्धि हो गई, ऐसा उनको लगता होगा शायद, या मतलब बाकी कांग्रेस नेताओं को लगता होगा कि इससे सचिन पायलट साहब के नंबर बढ़ रहे हैं। तो इन दोनों की कसम कसम है, उनका अपना और इनका अपना, इसमें ये चक्कर में फंसा है। तो उनका ये, हालांकि वो उपचुनाव में जो जीतना था वो कोई कांग्रेस की उपलब्धि नहीं है, वो तो बीजेपी अहंकार में थी और उन्होंने ऐसे व्यक्तियों को टिकट दे दिया जिसमें एक तो 80 वर्ष के बुजुर्ग थे जो बिस्तर से चल नहीं पा रहे थे, उनको टिकट दे दिया और उन्होंने कहा भी कि मैंने तो टिकट मांगा ही नहीं। दूसरे व्यक्ति ऐसे थे जो कैडर बेस्ड पार्टी कहलाती है बीजेपी, उस कैडर बेस्ड पार्टी को पूरे झुंझुनू में कोई व्यक्ति नहीं मिला, पूरी शेखावाटी में नहीं मिला, यहाँ पे जाकर के 300 किलोमीटर दूर से एक व्यक्ति को लेके आए और वो भी हारा हुआ था।
जी।
तो इन दो कारणों से जो हारे वो, उसको लेकर के उनका तो अहंकार था और कांग्रेस को लगा कि हमारे बिल्ली के बाग से छीका टूट गया। सचिन पायलट, बाकी कांग्रेस के अन्य नेताओं को लगा होगा कि सचिन पायलट के केंद्रीय नेतृत्व में नंबर बढ़ रहे हैं। इन दोनों स्थितियों के बीच में
देखिए, एक बात मैं यहाँ पे एक बात कहना चाह रहा हूँ सर कि नंबर बढ़ने का कोई मतलब नहीं है कांग्रेस में। जब तक राहुल गांधी का समर्थन है वो बनेगा। यानी अब तो नंबर बिल्कुल घट जाने चाहिए थे, यानी 100 में से उसको 99 नंबर घट जाने चाहिए थे, उसके बावजूद 100 में से 150 नंबर दे दिए उनको। तो नंबर का कुछ नहीं, यहाँ तो पूरी तरह स्मृति का मतलब है, नजदीकी का मतलब है और वंदना का मतलब है और जो संतुष्ट करने का मतलब है।
ये तो भाग्य की बात भी हो सकती है।
संतुष्ट कैसे किया जा सकता है इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता।
नहीं देखिए,
इन दोनों चीजों को हम जोड़कर देख सकते हैं। सचिन पायलट को फ्री हैंड क्यों मिला, उसके पीछे उपचुनाव एक वजह हो सकती है और उसके कायम भरोसे के कारण 130 लोगों की कार्यकारिणी आई है जिसमें अशोक गहलोत की राय शामिल है, लेकिन भंवर जितेंद्र और सीपी जोशी कहीं नजर नहीं आते। कृष्णा जी जयपुर से जुड़े हैं, बताइए।
सर नमस्कार।
नमस्कार
सर मैं कुछ कहना चाहूँगा
जी। बिल्कुल,
इस आपके चैनल के लिए ही कहूँगा सर, दो पंक्तियाँ बोलूँगा। सर पहला मेरा कहना ये था कि ये आपके चैनल को एक साल हुआ, उसकी हार्दिक बहुत बहुत बधाई आपको।
धन्यवाद सर.
और दूसरा, ये राजस्थान की शान है, जयपुर की आन है, इंडिया टीवी सबकी जान है, ये मैं बताऊंगा। दूसरा sir ये आप, हाँ दूसरा सर ये जो सचिन पायलट ने जो आज ये बनाई है अपनी कार्यकारिणी, काफी अच्छी मजबूत कार्यकारिणी है और मैं अपेक्षा रखता हूँ इस चीज से कि आने वाले टाइम पे ज्यादा बड़ी बात तो नहीं, हालांकि ये कांग्रेस मजबूती मिलेगी, कांग्रेस को बहुत अच्छा मतलब जो मिशन मिलेगा और आने वाले समय में देखा जाएगा 2013 या 2015 या 2016 के अंदर कांग्रेस अच्छे मूवमेंट से उठेगी।
Thank you sir, thank you so much. जी जी
अभी जैसे निकाय चुनाव के अंदर कांग्रेस का वोट बढ़ा ही है, घटा नहीं है।
जी,
और तीसरी बात।
शुक्रिया इस राय के लिए। समझ सकते हैं कि ये जो कार्यकारिणी है ये जान फूकने में कामयाब होगी, ऐसा आपका मानना है। पंकज जी, फिर वही चुनौती आपके सामने आ जाती है क्योंकि नई कार्यकारिणी है और इस नई कार्यकारिणी के दम पर चुनौती बीजेपी को है।
नहीं अश्विनी जी, हमने तो पहले भी कहा कि देखिए पार्टी जो है ऐसी कोई चुनौती हमें तो नहीं लगती, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी जितने भी चुनाव आए हैं और अपनी जो खुद की जो है उसके दम पर जो है चुनाव लड़ती है। भारतीय जनता पार्टी अपने ऊपर विश्वास रखती है, अपने कार्यकर्ताओं पर विश्वास रखती है कि उनके जो वो है वो ठीक रहे और लोगों की जो मंशा थी, लोगों के जो चीज़ें हैं वो पूरी हों, इस चीज़ पर ध्यान रखती है। अब दूसरी पार्टी की यदि अच्छी कार्यकारिणी बनती है और जनता के सामने एक लोकतंत्र की पैदा होती है तो भारतीय जनता पार्टी उसका भी स्वागत करती है।
जी गिरिराज जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि जो आपका नया संगठन का नया स्वरूप है, क्या ये जो आपसी मतभेद वाली बात है ये कम कर पाएगा?
देखिए अश्विनी जी, कांग्रेस एक बहुत बड़ा परिवार है, बहुत बड़ी पार्टी है, लंबे समय से 128 साल से संगठन चल रहा है। इसके अंदर आपस के <clears throat> गुटबाजी होना, छोटे मोटी नाराज़गी होना, ये स्वाभाविक प्रक्रिया है। ये आज़ादी के पहले भी थी। जब सुभाष चंद्र बोस और महात्मा गांधी ने एक दूसरे के सामने चुनाव लड़ा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष का, उस समय भी थी।
128 सालों में
ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन निश्चित रूप से जो सचिन पायलट ने कार्यकारिणी बनाई है, ये कार्यकारिणी राजस्थान के अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन का एक संकेत है, जिसके अंदर नौजवानों को लिया गया है, बुजुर्गों को लिया गया है, बहुत ज़्यादा पार्टी में काम करने वाले लोगों की भी राय ली गई है। और जैसा एक दर्शक ने कहा था कि सीनियर लोगों को नहीं लिया गया, इसमें कमला बेनीवाल जी को, जगन्नाथ पाड़िया को, बीएल जोशी जी को भी विशेष आमंत्रित सदस्य के रूप में रखा गया है। ऐसा नहीं है।
बिल्कुल, ये अहम बात आपने छोड़ दी।
ये अश्वनी जी,
गिरिराज जी, ये त्रासदी है,
अब बिल्कुल बिल्कुल, अब मैं आता हूं बीएल जोशी जी की राजस्थान की राजनीति में क्या योगदान रहा है।
ये अश्वनी जी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट,
डॉक्टर कमला जी 10 साल में किस तरह से सक्रिय रही है, आप बता दीजिए।
ये त्रासदी है।
ये निश्चित रूप से मैं बताऊं आपको,
अरे जब एक तरफ आप
ये
ये क्या है कि ये उनका जो एक्सपीरियंस है, उनके जो अनुभव है, पूरा जीवन उन्होंने
कांग्रेस में एक तरफ तो कहते थे कि बीजेपी ने मार्गदर्शक मंडल बना
उनके
कांग्रेस के
करके बुजुर्गों को एक तरफ
अनुभव से
लिए दिया।
कर दिया,
तो कांग्रेस डूब
इसलिए
दूसरी
गई ना,
इसलिए इसलिए
तरफ कहते ऊर्जा को लाओ,
उनके अनुभव से कांग्रेस डूब गई।
ऐसा नहीं है, कांग्रेस ने बहुत उतार
तो क्या दोनों में तालमेल करो ना, कथनी
ऐसे अनुभव से क्या
चढ़ाव देखे हैं।
करनी में
करोगे आप ही बताओ मेरे को।
कांग्रेस हारने से घबराती नहीं है।
अंतर क्यों कर रहे हो?
अरे नहीं नहीं, हारने से नहीं, हारम हार से, हारम हार से गिरिराज जी, हारम हार से तो घबराए ना कम से कम।
कांग्रेस ने आजादी के बाद जब देश आजाद हुआ उसके बाद कई कई उतार चढ़ाव देखे हैं, इसलिए कांग्रेस कहीं घबराने वाली नहीं है।
अरे उतार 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 हो रहा अब तो, उतार चढ़ाव समझ में आता है, अब तो उतार हो रहा है।
एक चुनाव कांग्रेस हार जाती है, उसके बाद दोबारा आती है। इंदिरा गांधी भी हारी थी और उसके बाद दोबारा पार्टी शासन में आई थी, और राजीव गांधी के नेतृत्व में पार्टी हारी थी, उसके बाद दोबारा सरकार बनी है।
जो पूर्व गवर्नर हैं उनको आपने लिया है, ये उनके लिए त्रासदी है वास्तव में कांग्रेस की, ये उनके लिए ये फख्र की बात है, शर्म की बात है।
ऐसा नहीं है, चुनाव में हार जीत होती रहती है, हार से पार्टी का आकलन नहीं होता, पार्टी के बेस का आकलन नहीं होता।
मतलब कोई बुजुर्ग नहीं मिला और उस पर आप फख्र कर रहे हैं।
आज भी हिंदुस्तान में 30% वोट, 23% वोट कांग्रेस को मिले हैं। ऐसा नहीं है जो आप जो कह रहे हैं कि हारने के बाद कांग्रेस जो है बिल्कुल
देखिए, मैं वहां बात ये कर रहा हूं कि उनको लेना फख्र की बात है क्या? मैं तो कह रहा हूं शर्म की बात है। जो ये कह रहा है कि हम राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, 90 के आसपास पहुंच गए और हिला डुला हमारे से कमी जा रहा है, उनको आप कह रहे हैं कि हमने लिया है।
नहीं, एक तरफ तो कांग्रेस ने इस बात की तारीफ की कि बीजेपी के जितने भी बुजुर्ग लोग थे उन सबको हटा दिया गया, मार्गदर्शन मंडल बना दिया।
और
यहाँ पर कांग्रेस के जो पहले प्रवक्ता थे उन्होंने भी कहा कि ऐसे बुजुर्ग लोगों के लिए बना देना चाहिए। तो क्या कांग्रेस में ऐसा नहीं होना चाहिए? अगर आपको ऊर्जावान व्यक्तियों को लाना है तो इस पर सोचना क्यों नहीं चाहिए?
लेकिन मेरा सवाल बीएल जोशी पर है।
इनको लाने का क्या मकसद है
उनको विशेष आमंत्रित में रखा है।
राजेंद्र राज जी, बीएल जोशी पर है।
जी?
बीएल जोशी का संगठन से, बुनियाद से क्या लेना देना है?
क्या लेना देना है? सही कहा आपने, बिल्कुल साहब का, यस बिल्कुल ब्यूरोक्रेट आदमी रहे हैं, हाँ, उनका क्या लेना देना है?
रिटायर्ड पुलिस अधिकारी इंदिरा गांधी के करीबी होते हैं, राज्यपाल बन जाते हैं।
ठीक है, उनके अपने और कोई कारण रहे होंगे जिसके कारण उनको राज्यपाल की सम्मान दे दिया या उनको चलिए पुरस्कार दे दिया गया होगा, कांग्रेस के ऊपर के नेताओं को कोई लाभ मिला होगा, लेकिन राजस्थान में तो कोई लाभ नहीं है उनका। इसलिए वास्तव में महत्वपूर्ण चीज है,
नहीं, लाभ नहीं है उनका, कोई
बिल्कुल मेरा यही
योगदान भी नहीं है।
स्वीकार्यता भी नहीं है और सक्रियता भी नहीं है।
सवाल है और इसीलिए आज हमने सवाल किया था कि क्यों, क्या ये जो नई कार्यकारिणी है, जो 130 लोग हैं, 86 कार्यकारिणी सदस्य, उसके साथ ही स्थायी आमंत्रित, विशेष आमंत्रित सदस्य, तमाम तरह के जो लोग हैं, क्या कांग्रेस को पुनर्जीवित कर सकते हैं?
130 कोई संख्या है।
ब्रेक के लिए रुकूंगा, ब्रेक के बाद जब लौटेंगे आपकी राय के साथ चर्चा को आगे बढ़ाएंगे कि क्या हो सकता है, पुनर्जीवित होगी कांग्रेस।
देखिए साहब, नई टीम बनाई है, नई टीम एनर्जेटिक है या नहीं, अभी तो काम करने के बाद, शुरुआत होने के बाद ही पता चलेगी कि नई टीम पायलट साहब की कैसी है कैसी नहीं है।
मुझे नहीं लगता है कि पायलट साहब ने जो अपनी कमेटी बनाई है या जो टीम बनाई है वो पंचायत स्तर पर कहीं सफलता प्राप्त कर पाएगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने जितना ज़मीनी वर्क किया है उतना काम करने में कांग्रेस सक्षम नहीं दिख रहा है मुझे।
देखो जी, अब तो पायलट सफल कैसे होंगे? अभी तो मोदी सरकार और मोदी लहर चल रही है, है ना। हर जनता ये सोच रही है कि हमें तो सरकार ऐसे ही जो काम करे। अब मेजोरिटी आई है, अगर मेजोरिटी मिलेगी तो मोदी सफल है, तो लेकिन सचिन फिलहाल सफल नहीं जाएंगे।
आज हमारा सवाल आपसे था कि क्या नई कार्यकारिणी कांग्रेस को पुनर्जीवित कर सकती है, इस पर आपकी राय हमें मिली और आपकी राय के मुताबिक 60% दर्शक मानते हैं कि पायलट की नई कार्यकारिणी कांग्रेस में जान फूंक सकती है। लेकिन मेरा सवाल है बाकी 40 की राय पर कि आखिर वो बाकी 40 क्यों नहीं मानते कि ये पुनर्जीवित नई कार्यकारिणी के दम पर कांग्रेस में जान फूंकी जा सकती है। मानचंद जी, शुरुआत से मैं लगातार इस बारे में आपके पास सवाल लेकर आता रहूंगा, लेकिन इस बार मैं जानना चाहूंगा कि विशेष आमंत्रित सदस्य, तमाम तरह के जो मेहमान इस संगठन में शामिल किए गए हैं, क्या वो पार्टी को मजबूती दे सकते हैं? क्योंकि कई ऐसे हैं जो सक्रिय राजनीति में पिछले 10 साल में नहीं थे।
देखिए, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि हाँ, इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगर सक्रियता के साथ में काम किया जाए तो कार्यकर्ता आ सकते हैं। इसके लिए आंदोलन खड़ा करना पड़ेगा। बहुत सारी बातें दे दी हैं बीजेपी ने आंदोलन करने के लिए, आप सड़कों पर आने को तैयार नहीं है, धरना प्रदर्शन करने को तैयार नहीं। एक बात तो ये है। दूसरी बात, केवल बोलने से कुछ नहीं होगा, केवल अब तो आपको करना पड़ेगा, ये भी आपको करना पड़ेगा। और तीसरी बात मैं कहना चाह रहा हूं कि सचिन जी को फॉरवर्ड आकर जो है ना बैटिंग करनी पड़ेगी, या डिफेंसिव बैटिंग उनसे नहीं चलेगी।
जी
चौथी बात मैं ये कहना चाह रहा हूं, सारे के सारे जो हैं उनको ये मान लेना चाहिए कि अगर कांग्रेस रहेगी तो जो है विरोधी दल रहेगा, विरोधी दल रहेगा तो लोकतंत्र रहेगा, और लोकतंत्र रहेगा तो हम रहेंगे। ये जब तक बात नहीं हो जाएगी, मैं नहीं समझता कि कांग्रेस पार्टी कुछ भी कर पा रही है। और अंतिम बात जो मैं कहना चाह रहा हूं और सबसे महत्वपूर्ण है, वो ये है कि सारे के सारे कांग्रेसी अपने आप को कांग्रेस के लिए समर्पित करें, कांग्रेसी के लिए समर्पित नहीं करें। ये सबसे बड़ी त्रासदी रही है।
जी, चलिए, ये राय काफी अहम है।
और
पंकज जी, मैं आपके पास आता हूं, आपसे मैं जानना चाहता हूं कि जो नई कार्यकारिणी है, आपको क्या लगता है पहले जैसे हालात है, चुनौती बनी है या फिर और कमजोर हुई है कांग्रेस, क्योंकि विपक्ष है?
नहीं देखिए, मैंने बताया कि भारतीय जनता पार्टी को इससे ज़्यादा कोई वो नहीं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं जो है जिस तरीके की कार्यकारिणी हुई है, इतनी बड़ी कार्यकारिणी की है, आपने खुद ने कहा, लोगों ने कहा कि कहीं ना कहीं लोगों को साधने की कोशिश की है, जो लोगों में आपसी हालात थे उनको साधने की बात की गई है।
बीजेपी के अंदर की चर्चा जानना चाह रहा हूं कि इस पर क्या कमेंट्स रहे।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी को देखिए, भारतीय जनता पार्टी खुद में बहुत सुदृढ़ पार्टी है, जमीन से जुड़ी हुई पार्टी है। अभी एक दो आपके दर्शकों ने बताया कि भारतीय जनता पार्टी का जो काम है वो कहीं देखिए बिल्कुल नहीं, कोई बात नहीं हुई।
मैं पायलट की कार्यकारिणी पर आप बताइए, क्या कुछ बात हुई?
बात देखिए ऐसी कोई चीज़ होती भी नहीं है, नहीं बिल्कुल नहीं है, और ऐसी कोई चीज़ नहीं है।
मतलब सीरियसली नहीं लिया गया?
भारतीय जनता पार्टी तो अपनी चीज़ पर मजबूत रखते हैं कि अपनी जो ग्राउंड है वो मजबूत होगा, जनता से हमारा जुड़ाव होगा तो हम सब काम कर पाएंगे।
जी चलिए, मैं समझ गया इस बात को। गिरिराज जी, मैं अब आपसे जानना चाहता हूं, क्योंकि जिस तरह से जो दबाव बनना चाहिए खासतौर पर सत्ताधारी दल पर, दर्शक जैसे सवालात उठाते रहे, खाद का मुद्दा था, जनहित से जुड़े मुद्दे थे। मानचंद जी ने अभी जिक्र किया, धरने प्रदर्शन होने चाहिए, सड़क पर आकर अपना एहसास कराया जाना चाहिए। आपके इन 86 चेहरों में 130 लोगों के इस आभा मंडल में वो शख्सियत कहीं नजर नहीं आती,
देखिए, निश्चित रूप से व्यक्ति वहाँ बड़ा नहीं होता, पार्टी बड़ी होती है। पिछले दिनों भी सचिन पायलट ने बढ़ने के बाद पूरे राजस्थान में महंगाई के खिलाफ धरने प्रदर्शन लगाए, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पूरे पूरे राजस्थान में 39 जिला लगे हुए हैं।
उसका हश्र भी हमने देखा।
उसके बाद जयपुर शहर में जब माननीय वसुंधरा जी ने ये स्टेटमेंट दिया कि कांग्रेस सरकार की योजनाओं की समीक्षा की जाएगी, उसके बाद जयपुर में एक बहुत बड़ा डिमॉन्स्ट्रेशन हुआ, प्रदर्शन हुआ।
अरे भाई, आप हारने के
उससे मुख्यमंत्री जी को भरतपुर में बयान देना पड़ा कि सरकार इन योजनाओं को बंद नहीं करेगी।
दो चुनाव हारे, कांग्रेस ने अभी तीसरा चुनाव अभी हारा है, क्या मंथन किया क्या आपने?
तो ऐसा नहीं है, पार्टी अब धीरे धीरे, आप ही लोग ये कहते थे कि सरकार को समय दीजिए, अभी 6 महीने हुए हैं, अभी 8 महीने हुए हैं, अभी सरकार से जवाब मांग रहे हैं।
एक बार भी मंथन करने की कोशिश की क्या? अरे पर आपने अपने अंदर में कोई मंथन किया क्या?
आप ये कह रहे हैं कि कांग्रेस आंदोलन नहीं कर रही है, दोनों बातें साथ नहीं चल सकती।
लोकसभा चुनाव हारे, विधानसभा चुनाव हारे, स्थानीय गए,
जब 1 साल का पीरियड हो गया है, उसके बाद निश्चित रूप से नई कार्यकारिणी आई है। अब नेक्स्ट जो स्टेप होगा वो जनता के हित में ही होगा।
गिरिराज जी, आप तो अपनी बात मानो, दूसरों की मत मानो, अपनी बात मानो, सुनो सबकी, करो अपनी, लेकिन करो करो।
मैं तो ये कह रहा हूं कि जो मीडिया जिस तरह से कहता है कि 6 महीने हुए, अभी आप जवाब मांग रहे हो, 6 महीने भी नहीं हुए।
अरे आपने मंथन क्या किया?
भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते हैं अभी हमारे को समय चाहिए, 8 महीने हुए हैं।
आपने हार के कोई कारण निकाले क्या कि आप क्यों हारे, विधानसभा चुनाव क्यों हारे,
तो
गिरिराज जी, मीडिया तो नहीं, लेकिन
लोकसभा चुनाव क्यों
निश्चित रूप से एक समय के ऊपर जो
जनता ने तो कहा जो आपको, जनता ने
हारे, कोई तय किया क्या, कोई विचार किया?
है, वो
तय कर दिया आपके साथ
गिरिराज जी, आप जो ना अपनी कोई प्लान बताइए, प्रोजेक्ट बताइए, आगे का विजन बताइए, जनता को जोड़ने का तरीका बताइए, कांग्रेस को जोड़ने का तरीका बताइए, हमला करने का तरीका बताइए।
निश्चित रूप से जनता के हितों के लिए कांग्रेस सड़कों के ऊपर आएगी, आंदोलन करेगी, धरने प्रदर्शन करेगी।
ये इसके बिना कांग्रेस सशक्त नहीं होगी, लोकतंत्र सशक्त नहीं होगा।
जनता के हित के लिए कांग्रेस हमेशा तत्पर रही है और आगे भी रहेगी।
और यही करिए कम से कम आप।
हार से डरने वाली नहीं है, हारने के बाद भी कांग्रेस जनता के साथ रहती है।
नहीं, इसका मतलब यह है कि इसका 13 हार अगर हो जाएगी तब भी आप डरेंगे नहीं, लेकिन ये सिर्फ लोकतंत्र सफल नहीं होगा
निश्चित रूप से ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है।
अपने हितों के लिए।
भारतीय जनता पार्टी भी 2 सीटों में सिमट गई थी, उसके बाद खड़ी हुई है।
अरे वो तो ठीक है, लेकिन we wish कि आप नहीं सिमटे,
ये नहीं है हार जीत प्रजातंत्र में चलती रहती है। हार से कांग्रेस का ना कार्यकर्ता या पार्टी जो है खत्म नहीं होती है, आदत नहीं पड़ती है।
लेकिन आदत पड़ जाती फिर उनकी हारने की, ये प्रॉब्लम है, इसलिए उनको ऐसा मत करने
ये तो कुछ
चलिए, ये
दो।
विशेष परिस्थिति होती है।
काफी लंबी बहस चल चुकी है। मैं राजेंद्र राज जी आपसे फाइनल कमेंट चाहूंगा इस बहस पर।
इसमें मुद्दे मैं ये निवेदन करना चाहूँगा कि कांग्रेस अगर एकजुटता से हो, अभी नहीं थी, इस चुनाव में नहीं देखने को मिली। और जैसे मैंने बताया कि पिछले विधानसभा उपचुनाव में संजोग से कहो, भाग्य से कहो कि उनको 3 सीटें मिल गई, 100 में से 75% नंबर मिल गए उनको, तो विशेष योग्यता में आगे इलेक्शन हो गए। लेकिन इस चुनाव में उनकी वो एकजुटता नजर नहीं आई। अब अगर उनको, क्योंकि लोकतंत्र है, बहुत सारी ऐसी कसौटियाँ आएंगी, अभी कुछ दिनों बाद स्थानीय पंचायतों के चुनाव आएंगे, उसके बाद अगस्त में, अभी तो 46 निकायों के चुनाव हुए थे, 184 स्थानीय निकाय हैं अपने, तो 140 के अभी और होंगे, अगस्त में चुनाव होंगे। तो दो अभी अगले साल अपने को 2 चुनावों में लोकतंत्र की कसौटी एक तरह से आएगी। तो कांग्रेस को ये दिखाना होगा कि इन 2 चुनावों में वो क्या दिखा सकती है, और उसके लिए उनको अभी से तैयारी करनी पड़ेगी। जैसे मैं अभी कह रहा था, मुझे नहीं लगता कि उन्होंने कोई तैयारी की है।
जी
कुछ हार से सबक सिखाओ। विधानसभा के चुनाव हारे तो कोई समीक्षा नहीं की, कहा कि हम समीक्षा करेंगे। लोकसभा के चुनाव हारे तो उन्होंने कहा कि हम समीक्षा करेंगे, उसकी भी कोई समीक्षा नहीं की। तो हार से कोई सबक तो सीखा नहीं उन्होंने। और स्थानीय निकाय के चुनाव में भी मुझे नहीं लगता कि वो इस पर कुछ कर पाएंगे आगे। अगर ऐसे ही रहा तो कुछ नहीं होगा, लेकिन हाँ, अगर एकजुटता रही तो निश्चित रूप से बीजेपी को थोड़ा चुनौती दे सकते हैं, क्योंकि अभी तो चुनाव क्या ही है, स्थानीय निकाय के पंचायत के चुनाव आने वाले हैं 3 महीने बाद, और उसके बाद में स्थानीय निकाय के चुनाव आएंगे।
जी।
एकजुटता बहुत जरूरी है कांग्रेस में, अगर एकजुटता होगी तो ही बात होगी, नहीं तो नरेंद्र मोदी का जो नारा चल रहा है कांग्रेस मुक्त भारत का, उसको जब मुझे लगता है ज्यादा सफलता मिलेगी।
चलिए, ये राय हमारे सामने आ चुकी। खास मेहमानों का शुक्रिया अदा करेंगे और इसी उम्मीद के साथ आपसे विदा लेंगे कि आने वाला कल आपके लिए आज से बेहतर साबित हो।